जय महाकाल दोस्तों, मेरा नाम है दीप्ति और आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ पार्थिव शिवलिंग बनाकर अभिषेक करने की पूरी सामग्री। खास करके कल अधिक मास की शिवरात्रि है तो इस दिन विशेष पूजा, आराधना, अर्चना और अभिषेक का महत्व होता है। तो आप सबसे पहले तो एक पीतल कांसे की या फिर चांदी या फिर कुछ भी ना हो आपके पास तो फिर आप स्टील की किसी भी बड़े बर्तन में भगवान का अभिषेक करने के लिए वो रख लें। और हमें चाहिए यहाँ पर कुछ दीपक, हमें यहाँ पांच दीपक जलाना है तो यहाँ पर आप इस तरीके से तांबे के दीपक भी ले सकते हैं। ये बहुत ही सस्ते मिल जाते हैं, बहुत कॉस्टली नहीं होते हैं। पूजा की दुकान पर आपको ये आसानी से मिल जाएंगे। तो ये पांच आपको दीपक चाहिए। अगर नहीं मिलते हैं तो कोई बात नहीं, आप मिट्टी के दीपक भी ले सकते हैं। आपको दिख रहा होगा मिट्टी के दीपक भी मैंने लिए हैं। इसमें मैंने आपको दिख रहा होगा कि मैंने सुपारी ली है, छोटी वाली सुपारी, और यहाँ पर हमने लिए हैं कमल गट्टे, ये हमें ज़रूर चाहिए। और हमें यहाँ चाहिए लाल चंदन और सफ़ेद चंदन। ध्यान रखिएगा कि शिव जी की पूजा में रोली नहीं चढ़ाई जाती है। आप अबीर, गुलाल, भांग, धतूरा सभी चढ़ाएं, बेलपत्र, फूल, शमी सभी अर्पित कर सकते हैं, पर श्री रोली नहीं चढ़ाई जाती है। हमें यहाँ पर दो भगवान के लिए आसन चाहिए और यहाँ हमें कलावा चाहिए और यहाँ पर हमें जनेऊ भी चाहिए होगा। तो जनेऊ आप सफ़ेद या पीला कोई भी ले सकते हैं, हो सके तो सफ़ेद लीजिएगा, क्योंकि शिव जी की जो पूजा होती है उसमें सफ़ेद चीज़ों का ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। सफ़ेद कपड़ा भी आप अवश्य रख लीजिएगा, कोई धोती हो या रुमाल ही रख सकते हैं अगर नहीं हो कुछ भी तो। फिर आपको गेहूं के यहाँ दाने चाहिए, साबुत तो धुले साफ गेहूं के दाने होने चाहिए। और यहाँ अक्षत चाहिए, चावल, चावल के दाने हमें बिल्कुल धुले साफ बिल्कुल चाहिए। इस बात का ध्यान रखिएगा कि साबुत हमें अक्षत लेने हैं, बिल्कुल टूटे हुए नहीं होने चाहिए। फिर हमें जो चीज़ें चाहिए हैं उसमें आप कुछ इस तरीके से राखियाँ ले लें। ऐसी कि अभी राखी आ रही है तो इस तरीके से आपको बनी हुई राखियाँ मिल जाएंगी मार्केट में आसानी से। तो ये भी अर्पित की जाती है क्योंकि यह राखी आने वाली है, तो इस इस महीने जितनी पूजा पाठ होती है सभी में राखी चढ़ाई जाती है। फिर आपको चाहिए घी या तेल। तो तेल यहाँ पर सीसम यानी कि हमने सीसम ऑयल लिया है, यानी कि तिल का तेल लिया है। तिल का तेल बहुत ही ज़्यादा शुद्ध और पवित्र माना जाता है कोई भी दीपदान करने के लिए। तो उस दिन आप महाशिवरात्रि है, मतलब कि हमारी अधिक मास की शिवरात्रि है, तो उस दिन आप ज़रूर से दीपदान करें। आप सोमवार की कथा जो होती है उसमें आपको पूजा की विधि और वो सब चीज़ें दी होती हैं, अगर आपको समझ में ना आ रहा हो तो उसमें से भी आप देख सकते हैं। और यहाँ पर आप पीला वाला जनेऊ भी ले सकते हैं, क्योंकि हम गणपति जी की पूजन करते हैं तो उसमें पीला हमें इस्तेमाल में लाना पड़ता है, पीला उनको पसंद होता है गणपति जी को। और अब हम जो सामग्री है उसके लिए आगे बढ़ते हैं।
इस दिन जो है कि आप ध्यान रखिएगा कि आपको जो भी अभिषेक कर रहे हो या फिर आप मंदिर में पूजा करने जा रहे हो, आप जो कलश लें, जो पानी का जल का कलश लेते हैं, वो तांबे के लोटे में लीजिएगा। तांबे का कलश होना चाहिए, उससे बहुत अच्छा रहता है, उससे बहुत ज़्यादा पवित्र हो जाता है, गंगा जल के तुल्य हो जाता है वो जल। और आप चांदी का भी ले सकते हैं। और जो दूध, दही, शहद, घी, शक्कर हमें पांच चीज़ें मिलाकर रखनी है, वो आप पीतल के में रखिएगा, आप उसको तांबे में मत रखिएगा, तांबे में जहर हो जाता है वो, तांबे में कभी भी दूध नहीं डाला जाता है क्योंकि। फिर हमें जो चीज़ें चाहिए हैं वो है फूल पत्तियाँ, जो हमारे जो नॉर्मल जो शिव जी की पूजा में लगता है, फूल पत्ती सारे जो भी इस्तेमाल में लाई जाती हैं वो चीज़ें, जैसे कि अभी आपको बताया मैंने, बेलपत्र है, शमी है, भांग धतूरा है, और धतूरा के फूल हैं, अकौवे के फूल हैं, उसके पत्ते हैं। और अगर आपको जो अरहर की दाल होती है उसके पत्ते मिल जाएं तो वो भी अर्पित किए जाते हैं। हर श्रृंगार के पत्ते, दूबा भी भगवान को चढ़ाया जाता है। और नीले वाले जो हो हर्ष वो जो होते हैं अपराजिता के फूल, वो भी चढ़ाए जाते हैं, हर श्रृंगार के फूल भी चढ़ाए जाते हैं। ये सभी फूल पत्ते भगवान शिव को बहुत प्रिय होते हैं। बात ध्यान रखिएगा कि भगवान शिव की पूजा में आपको तुलसी का इस्तेमाल नहीं करना है, तुलसी नहीं चढ़ाई जाती है। आप बहुत सारी बेलपत्ती चढ़ा सकते हैं, बेलपत्ती ना हम ना मिले तो एक पत्ती अगर आपको शमी की मिल जाए तो उससे भी वो सौ बेलपत्र के बराबर होती है। इस तरीके से सारी विधि आप लगा कर रख लें। चौदह तारीख को शिवरात्रि है, उसकी पूजन आप बहुत विधि विधान से कीजिए। तो चलिए आज का ये वीडियो मैं यहीं समाप्त करती हूँ। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा जरूर शेयर कीजिएगा, न्यू है तो सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।